हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आठ मार्च दो हज़ार बाईस और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ कॉपी को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan ias Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे फ्रंट पेज पे। फ्रंट पेज में यहाँ पर जो चीज़ें मेंशन की गई एग्जाम रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं है। अलग अलग राज्यों में जो चुनाव हो रहे थे उसका अंतिम फेज़ यानी सेवन्थ फेज जो था वो कल कंप्लीट हो गया। उसके बाद अलग अलग न्यूज़ चैनल्स ने जो एग्जिट पोल्स होते हैं कि किस राज्य में किस पॉलिटिकल पार्टी कितनी सीटें आएंगी उसको लेकर यहाँ पर मेंशन किया गया है। It's not related to for examination. दस मार्च को जब रिजल्ट्स आएंगे वो रिजल्ट्स भी जो अगर आप पर्टिकुलर एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उसको लेकर ही, पर्टिकुलर स्टेट एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उसी के लिए इंपॉर्टेंट होगा। राइट हैंड साइड एक स्टोरी दी गई है क्योंकि आज इंटरनेशनल वुमेंस डे है और इस कॉन्टेक्स्ट में कि आज के सोसाइटी के अंदर भी कि एक व्यक्ति को मान लेते हैं, अगर आप देखें पेट्रियार्की जिसको बोलते हैं यानी पितृसत्तात्मक जो समाज है उसमें भी एक ये यहाँ पर एक इस लड़के की स्ट्रगल स्टोरी बताई गई है कि वो चाहते थे कि पैन कार्ड पर उनकी मदर का नेम हो और उसी को लेकर ये स्ट्रगल जो है मेंशन किया गया है। डिपार्टमेंट काफ़ी ज़्यादा स्लो है और वुमेन को एज ए लीगल गार्जियन के रूप में एक्सेप्ट करने में काफ़ी सारी प्रॉब्लम आई, उसको लेकर ये स्टोरी इन्होंने जो है शेयर करी गई है कि इनके सारे डॉक्यूमेंट जो है उन्होंने अपने लीगल गार्जियन के रूप में अपनी मदर का नेम जो है मेंशन किया है और इसी चीज़ को लेकर इन्होंने एक स्ट्रगल स्टोरी जो है वो शेयर करी है कि कैसे उनको उनको स्ट्रगल करना पड़ा और पैन कार्ड को हासिल करने के लिए कई साल उन, उनको लगे। इनकी मदर जो है वो एक फार्मास्यूटिकल कंपनी में एक तरीके से कंट्री मैनेजर के रूप में काम करते हैं नेपाल के अंदर और ये खुद जो है वो स्टडी करते हैं और काम करते हैं as a linguist in Adelaide Australia के अंदर। और इनका जो प्राइमरी बैटल रहा है आइडेंटिटी कार्ड्स को लेकर इंडियन सिटीजन के नाम पर एक तरीके से इंडियन सिटीजन्स के लिए और लीगल गार्जियन के रूप में अपनी मदर का नाम ये चाहते थे। इसी चीज़ को लेकर बताया गया कि मल्टीपल टाइम इनको रिजेक्शन देखने को मिला। इवन स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट्स हो, इनकम टैक्स ने हालांकि दो हज़ार अठारह में ही इस तरह के नेम चेंज कर दिए गए थे कि लीगल गार्जियन होना चाहिए, मदर का नेम भी आप मेंशन करवा सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि फादर का नेम ही मेंशन करवाए। लेकिन इसको लेकर इनको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ा। इसके अंदर National Commission for Protection of Child Rights का भी इम्पोर्टेंट रोल रहा। इसके अलावा यहाँ पर जैसे इन्होंने बताया कि कैसे उनको स्ट्रगल करना पड़ा, चाहे इवन पासपोर्ट को हासिल करने के लिए आधार, पासपोर्ट, इन सब डॉक्यूमेंट्स को। और आज के टाइम पे भी अगर आप देखेंगे सोसाइटी में जैसे ऐसा लगता है कि फादर का नेम मेंशन नहीं करना, मदर का नेम मेंशन कर रहे हैं तो उसको अलग सी नज़रों से देखा जाता है। ये एक इन्होंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। इसके बाद इन्होंने पर्सनली मेल किए external affair minister Sushma Swaraj madam जो अब जिनका देहांत हो चुका उस टाइम पे जो एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर थी। इसके अलावा minister for women and child development Maneka Gandhi थी, आज के टाइम पे बदल चुके हैं दोनों मिनिस्टर, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने कहा कि आ, उनको नेम को चेंज करने के लिए, जैसे पासपोर्ट में नेम को चेंज करने के लिए एज ए लीगल गार्जियन आप अपनी मदर का नेम भी मेंशन कर सकते हैं। टू थाउजेंड सिक्सटीन में ही रूल चेंज कर दिए गए थे, लेकिन रूल चेंज करना, उसको इम्प्लीमेंटेशन करने में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। उसी के बारे में एक स्टोरी जो है वो शेयर करी गई है। इस इन सब के बीच में भारत और भारत के बहुत सारे जो छा, छात्र स्टूडेंट्स या नागरिक यूक्रेन के, खासकर सुमी डिस्ट्रिक्ट के अंदर या सुमी एरिया के अंदर फंसे हुए हैं, उनको बाहर निकालने के लिए भारत के प्राइम मिनिस्टर साहब ने रशिया और यूक्रेन के प्रेसिडेंट से बात करी है कि हम चाहते हैं कि भाई हमारे बच्चों को आप एक तरीके से निकालने में मदद करें, और दोनों से ये कहा कि आप बात करें एक दूसरे से, सॉर्ट आउट करें चीज़ों को। और ओवरऑल कहने का सिंपल सा मतलब, हालांकि ये युद्ध रुक जाएगा, चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएगी, वो कहना तो थोड़ा डिफ़िकल्ट है, लेकिन हमारी पहली प्रायोरिटी ये है कि हम अपने स्टूडेंट्स को यहाँ से निकालें। और प्राइम मिनिस्टर ने सजेस्ट किया कि दोनों एक तरीके से आपस में बातचीत करें, कन्वर्सेशन करें। हालांकि रशिया ने कहा था कि हम सीज़ फायर कर रहे हैं, लेकिन यूक्रेन इस सीज़ फायर को नहीं मान रहा है और यूक्रेन का ये मानना है कि एक रेफ्यूजी क्राइसिस जो है क्रिएट हो जाएगा इस बॉर्डर पर। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो देखने को मिलता है। इसके अलावा डेटा प्रोवाइड किया गया कि सत्रह हज़ार हंड्रेड स्टूडेंट्स को जो है वो भारत में वापस लाया जा चुका है ऑपरेशन गंगा के अंडर, और अभी पाँच सौ और बच्चे, सबसे ज़्यादा जो डिफ़िकल्ट और आ, बोल सकते हैं कि चैलेंजिंग एजुकेशन होने वाला वो है सुमी के अंदर, जो रशिया बॉर्डर के पास है इस कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आप देखो, इस रशिया यूक्रेन वॉर का जो सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है वो है इकोनॉमी पर। वो इंडियन इकोनॉमी भी हो सकती है या ग्लोबल इकोनॉमी भी हो। जब ग्लोबल इकोनॉमी पर असर पड़ेगा तो भारत की इकोनॉमी पर भी असर पड़ना बहुत नेचुरल सी बात है। इसी कॉन्टेक्स्ट में हो क्या रहा है, तेल की कीमत तेज़ी से बढ़ रही है, कच्चे तेल की कीमत बढ़ रही है। कच्चे तेल में हम लोग टू थर्ड हिस्सा जो इम्पोर्ट करते हैं, इस कॉन्टेक्स्ट में अगर तेल की कीमत बढ़ेगी तो इससे हमारी करेंसी के ऊपर प्रेशर क्रिएट होगा। और अगर आप देखेंगे one U S dollar is equal to seven six point nine three rupees, यानी डॉलर के कंपेयर में इंडियन करेंसी की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा कम हो रही है। इसके इसका कई सारा इम्पैक्ट होगा। एक तो अगर हम हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ता है तो हमारा जो फॉरेक्स रिजर्व है उस पर नुकसान पहुंचता है। दूसरा, अगर हम यहाँ पर आप देखेंगे अगर डॉलर के कंपेयर में हमारी करेंसी की वैल्यू कम होगी तो इंपोर्ट बिल हमारा और इंक्रीज हो जाएगा। कच्चा तेल बढ़ रहा है वो हमें ज़्यादा पे करना पड़ेगा। और अगर कच्चे तेल की कीमत बढ़ी, देश ही खुद ही महंगा खरीदेगा, तो जब सेल होगा टैक्सेशन लग के तो वो और ज़्यादा महंगा आपको देखने को मिलेगा। और जब तेल महंगा सेल किया जाएगा कंट्री में तो उसका क्या अर्थ होगा कि ट्रांसपोर्टेशन महंगा हो जाएगा, सर्विसेज महंगी हो जाएगी, क्योंकि ये रो कॉस्ट के अंदर इंक्लूड किया जाएगा। और कॉस्ट अगर इंक्रीज होती है तो ओवरऑल जो कंज्यूमर को चीज़ें पे करने किसी चीज़ को लेकर, वो भी कहीं ना कहीं आपको कॉस्टली देखने को मिलेगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा डिफ़िकल्ट सिचुएशन है भारत के सामने और चैलेंजिंग भी है। इसके अलावा यहाँ पर मैंने कई बार बताया भी है, गवर्नर और सी एम के बीच में कई बार ऐसे इश्यूज होते हैं जिसको लेकर इंटर स्टेट रिलेशन भी प्रभावित होते हैं। और कई बार इस टॉपिक पर भी डिबेट होती है क्या गवर्नर का पोस्ट जो है वो हमारे संविधान में होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, इसको लेकर भी डिबेट है। तो वेस्ट बंगाल एक ऐसा राज्य है जहां पर लगातार गवर्नर और सी एम के बीच में डिस्टर्बेंस आपको देखने को मिलता है और इसीलिए बताया गया कि chaos erupts in West Bengal assembly. West Bengal की असेंबली का सेशन होने वाला था। जब भी किसी भी असेंबली या पार्लियामेंट का पहला सेशन होता है उसको गवर्नर साहब संबोधित करते हैं, या तो नई सरकार का हो या उस ईयर का हो, ठीक है, दोनों को संबोधित करते हैं। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में गवर्नर साहब का जो एड्रेस होता है हाउस में, उसको लेकर लगातार डिसरप्शन देखने को मिला। जो जैसे ये संबोधित कर रहे थे तो उस कॉन्टेक्स्ट में क्या हुआ कि अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी में जहाँ यहाँ पर मेंशन किया गया बी जे पी के एम एल ए ने स्लोगन रेज करे। इसके बाद यहाँ पर दोनों के बीच में इश्यूज जो है वो देखने को मिले और बहुत सारी चीज़ें इन्होंने कहा कि यहाँ पर जो B J P M L A थे वो बोल रहे थे कि सिविक इलेक्शन, यानी अभी जो लोकल लेवल पर इलेक्शन हो उसमें जो इरेगुलरिटीज़ या वायलेंस देखने को मिली वो कहीं ना कहीं एक इश्यूज़ है। इन सब के बीच में गवर्नर और सी एम के बीच में जो डेडलॉक है ये कहीं ना कहीं फंक्शंस को भी इम्पेक्ट करता है एक स्टेट गवर्नमेंट का, और इसके कॉन्टेक्स्ट में सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है वो होता है पर्टिकुलर स्टेट का। तो इंटर स्टेट रिलेशन में गवर्नर की पोस्ट, उसका इम्पोर्टेंस, उसके रोल क्या होंगे, फंक्शन क्या होंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। UPSC सिविल सर्विस चाहे वो मेंस हो या प्रीलिम्स हो, दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक होने वाला है। इसके बाद पेज नंबर एट पर बात करें, पेज नंबर एट पर यहाँ पर आप देखेंगे कि वही सुमी वाली न्यूज़ बताई गई है कि सुमी के अंदर बहुत सारे बच्चे जो है वो कह रहे हैं कि भाई हमें एक उम्मीद है, लेकिन अभी भी वो उम्मीद जो पूरी नहीं हो रही, इनको बाहर निकालना ये सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट है। सुमी स्टेट यूनिवर्सिटी के अंदर ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमें एविक्यूट करिए, हमें यहाँ से बाहर निकालिए। लेकिन इस पेज पर जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है इंडिया एंड चाइना के कॉन्टेक्स्ट में जो एक इन्फॉर्मेशन शेयर करी गई है। China calls for ties to move forward, we will be partner for mutual success rather than adversaries, foreign minister. देखो चाइना के फॉरेन मिनिस्टर की स्टेटमेंट काफ़ी ज़्यादा अहम है और ऐसा आपको पहली बार देखने को मिलेगा कि चाइना का जो स्टेटमेंट है थोड़ा डिफरेंट या चेंजेस आपको नज़र आएंगे। चाइना ने बोला है कि हम चाहते हैं कि हम इंडिया के साथ गो अहेड करें, मूव फॉरवर्ड करें और म्यूचुअल सक्सेस के साथ हम लोग अपने रिलेशन को और इम्प्रूवमेंट करें। एडवर्सरीज यानी एक, एक दूसरे के सामने जो चैलेंजेज है उनके अलावा हम म्यूचुअल सक्सेस एक एक साथ मिलकर जो है हमें काम करना है। इसके अलावा Some forces have always sought to stoke tension, मतलब कुछ इन्होंने इनडायरेक्टली क्रिटिसिज्म किया यूनाइटेड स्टेट का कि भाई चाइना और इंडिया के बीच में कई सारी ताकतें हैं जो डिस्टर्ब क्रिएट करती है और इनका जो अटेम्प्ट है ये कहीं ना कहीं रिफ्लेक्ट भी होता है, कई बार कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलते हैं। इन्होंने कहा कि रिसेंट में बहुत सारे सेटबैक देखने को मिले इंडिया और चाइना के टाइज़ के बीच में, और ये दोनों के इंटरेस्ट के लिए सही नहीं, ना तो चाइना के लिए अच्छी बात है ना ही भारत के लिए अच्छी बात है। इसी कॉन्टेक्स्ट में चाइना में इस टाइम पे चल रहा है नेशनल पीपल्स कांग्रेस या उनकी पार्लियामेंट का एक सेशन, और उस दौरान उन्होंने ये बात कही कि पहली बात तो ये जो बाउंड्री इश्यूज है ये इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए थर्ड कंट्री का, और बाउंड्री इश्यूज़ की वजह से हमारे रिलेशन जो है उसमें भी नुकसान नहीं होना चाहिए और हमें म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के थ्रू जो है वो चीज़ें सॉर्ट आउट करनी है। लेफ्ट our from history, अगर बाउंड्री क्वेश्चन की देखेंगे तो ऐसा नहीं कि ये इशू केवल दो हज़ार बाईस में, दो हज़ार बीस इक्कीस में देखने को मिला, प्राचीन काल से ही इस तरह के बाउंड्री इश्यूज रहे हैं, लेकिन इन डिफरेंसेस को मैनेज मैनेज करने के लिए इक्वल फुटेड कंसल्टेशन होना चाहिए, फेयर एंड इक्विटेबल सेटलमेंट होना चाहिए, और इसका इम्पैक्ट जो है वो कहीं ना कहीं इंटरफेरेंस के मामले में ये अफेक्ट नहीं करना चाहिए बायलैटरल कोऑपरेशन को। अगर भारत और चाइना के ट्रेड की बात करेंगे तो अराउंड आप देखिए एक सौ पच्चीस बिलियन से भी ज़्यादा का ट्रेड दोनों के बीच में हो रहा है, जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है, और इसमें से सत्तानवे बिलियन से भी ज़्यादा का इंपोर्ट हम लोग कर रहे हैं। इसके अलावा अगर आप अट्ठाईस समथिंग के आसपास हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं, तो हमारा इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है। इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के बीच में जो गैप होता है उसको बोला जाता है ट्रेड डेफिसिट, यानी व्यापार में घाटा, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। इनके अलावा ये बताया गया कि जब मैं बायलैटरल कोऑपरेशन की बात करता हूँ तो मैं बाउंड्री और टेरिटरी रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में भी बात करता हूँ। इनके अलावा फंडामेंटल इंटरेस्ट के लिए ये ये सही नहीं होगा कि दोनों एक, एक दूसरे के आमने सामने खड़े रहें, ठीक है। कोऑपरेशन करिए, म्यूचुअल कोऑपरेशन करिए, और दो बड़ी कंट्री वन बिलियन प्लस की ये कंट्री अगर ये एक दूसरे से कंट्रीब्यूशन करती है तो इस रीजन में गेम चेंजर हो सकती है। देखो अभी मैं कुछ चीज़ों का एनालिसिस कर रहा था, मान लेते हैं कि S four hundred missile system हम रशिया से ख़रीद रहे हैं और यूनाइटेड स्टेट हमारे ऊपर प्रतिबंध लगा देता है इकोनॉमिक, तो उसका इम्पैक्ट यू एस ए को बहुत ज़्यादा होगा, क्योंकि आने वाले टाइम में चाइना, इंडिया और रशिया इनके रिलेशन आपको और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग देखने को मिलेंगे अगर यूनाइटेड स्टेट हमारे ऊपर इकोनॉमिक सैंक्शन लगाएगा काटसा के बेसिस पर, countering America's adversaries through sanction act. But अभी वो लगाएगा नहीं लगाएगा वो फ्यूचर की बातें हैं, जियोपॉलिटिक्स में कुछ भी स्थायी नहीं होता, स्टेबल नहीं होता। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने बताया कि दोनों कंट्री जो है वो स्टेबिलिटी और प्रॉस्पेरिटी को जो है वो अचीव कर सकते हैं, एक दूसरे के साथ शांति से रह सकते हैं, ग्लोबल पीस को हम लोग जो है वो मेंटेन कर सकते हैं, एक दूसरे को कहीं ना कहीं थ्रेट पोज नहीं करेंगे, डेवलपमेंट अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करेंगे, म्यूचुअल ट्रस्ट को बनाएंगे, मिसअंडरस्टैंडिंग और मिसकैलकुलेशन को अवॉइड करेंगे। इस तरह की चीज़ें इन्होंने बताई पूरी, मतलब जो अच्छी अच्छी बातें हैं वो बताई गई है। और इसके अलावा यूनाइटेड स्टेट पर इन्होंने एक कमेंट भी किया कि यूनाइटेड स्टेट जो है कोशिश करता रहता है कि भाई दो देशों को लड़ाया जाए, और यूनाइटेड स्टेट ब्लॉक्स बनाता है अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन, जैसे इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर भी ब्लॉक्स बनाए जाते हैं। हालांकि भारत और चाइना के बीच में बाउंड्री पर बहुत सारे इश्यूज़ को लेकर डिस्प्यूट है, जैसे अप्रैल दो हज़ार बीस से ही ट्रूप्स का मोबिलाइजेशन शुरू किया। जून दो हज़ार बीस में चाइना और इंडिया के बीच में गालवान वैली के अंदर एक फिजिकल क्लैश देखने को मिला, जिसके अंदर भारत के बीस से ज़्यादा जवान शहीद हो गए थे। तो इस कॉन्टेक्स्ट में दोनों के बीच में इस तरह की चीज़ें बहुत कम देखने को मिली और बहुत सारे ऐसे फ्रैक्शन हैं, बहुत सारे ऐसे पॉइंट हैं जिनको लेकर भारत और चाइना के बीच में डिस्प्यूट है, खासकर ईस्टर्न लद्दाख रीजन के अंदर। और इनमें आप देखेंगे हॉट स्प्रिंग है, डेमचोक और देपसांग, इन एरियाज़ के अंदर अभी भी हमें काम करना है, ताकि अगर आप देखेंगे थाउजेंड्स ऑफ ट्रूप दोनों तरफ डिप्लॉय करे गए हैं फॉरवर्ड एरियाज़ के अंदर, इसको कहीं ना कहीं हम सॉर्ट आउट कर पाएँ। ये वाला जो एरिया आप देखेंगे यहाँ पर, इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर बहुत ज़्यादा ट्रूप्स आपको, या इस जो जो, जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, ईस्टर्न लद्दाख रीजन है, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, ये अपने आप में इंटरेस्टिंग भी है, इम्पोर्टेंट भी है, और भारत के कॉन्टेक्स्ट में ये पूरी की पूरी ज्योग्राफिकल बाउंड्री के पर्सपेक्टिव से भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया government fees for half of private medical seat. Prime Minister साहब ने एक, एक तरीके से डिसीजन को लेकर बताया गया कि आज के टाइम पे यूक्रेन के अंदर जो बच्चे पढ़ने गए थे वो ज़्यादातर पढ़ने जाते हैं मेडिकल के लिए या एम बी बी एस डिग्रीज़ के लिए, क्योंकि भारत में जो प्राइवेट मेडिकल इंस्टीट्यूशन है इनकी फ़ीस बहुत ज़्यादा है। इवन ये भी है कि कई इंस्टीट्यूशन की फ़ीस एक एक करोड़ तक है। एक करोड़ रुपए फ़ी पे करना ये नॉर्मल पर्सन के लिए, अगर आप देखेंगे लोअर इनकम या मिडिल इनकम जो फैमिलीज़ होती हैं उनके लिए पॉसिबल ही नहीं है। इसके अलावा इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि half of private medical seat जो है वो गवर्नमेंट फीस वहाँ पर होगी। यानी मान लेते हैं कि इंस्टीट्यूशन के अंदर हंड्रेड सीट है, हंड्रेड में से पचास सीट पे जो गवर्नमेंट फीस है वो अप्लीकेबल होगी। ये कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट है और ये मार्च एक से इसको लेकर एक सेकेंड हाँ, ये बात उन्होंने कही है। जन औषधि वीक के रूप में वो सेलिब्रेट किया जा रहा था एक मार्च से लेकर सात मार्च के बीच तक। तो उनका ये एक स्टेटमेंट आई है इसको लेकर कि वेरियस जन औषधि के अंदर से वो कनेक्ट कर रहे थे, डिस्कशन कर रहे थे, और इस चीज़ का बेनिफिट जो है मिडिल क्लास या लोअर इनकम जो फैमिलीज है उनको मिलेगा। और ये एक तरीके से जानकारी दी गई। अगर देश के अंदर मेडिकल इंस्टीट्यूशन हो गए, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन के अंदर फीस कम होती तो शायद ये बच्चे जो है वो दूसरी कंट्री के अंदर नहीं जाते और अपनी डिग्रीज यहीं पर इंडिया में ही कंप्लीट करते। और जो ब्रेन ड्रेन की प्रॉब्लम आती है उसका एक बड़ा रीज़न ये भी है कि ये इतनी कॉस्टली फ़ीस पे करते हैं और उसके बाद एक्सपेक्टेशन करते हैं कि इनको भारत में ही जॉब मिले और एक अच्छी सैलरी मिले, तो उस कॉन्टेक्स्ट में थोड़ी सी इनकी एक्सपेक्टेशन पर खरे नहीं उतरते और उसका रिजल्ट होता है कि दूसरी कंट्री में चले जाते हैं। इसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया है plan to bring four lakh girls back to school करके जो टाइटल दिया गया है, इसका मेन एम ये है कि जिन लड़कियों ने स्कूल से ड्रॉप आउट हो चुका है, चाहे किसी भी रीजन से, चाहे वो सिक्योरिटी कंसर्न हो या अगर आप देखेंगे कि उनकी मैरिज कर दी गई हो या जो भी रीज़न रहा हो जो जिसकी वजह से लड़कियों ने स्कूल छोड़ दिया, अब उनको वापस लाना है। चार लाख लड़कियों को इसको लेकर एक टारगेट किया गया है। New generation Anganwadi to exclude children aged eleven to fourteen, focus on fourteen eighteen. यानी अगर आप देखेंगे आज के टाइम पे जो न्यू जनरेशन आंगनवाड़ी उसका मेन फोकस रहता है fourteen to eighteen age group पर, लेकिन eleven to fourteen age group में उसको कहीं ना कहीं एक्सक्लूड कर दिया जाता है। इस कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर सेंटर एक स्कीम जो है लॉन्च करने वाली, जिसमें back to back to school campaign जो है वो कहीं ना कहीं मेंशन किया गया है। चार लाख लड़कियों को फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में वापस लेकर आना। अगर आपने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी ट्वेंटी ट्वेंटी को पढ़ा होगा उसके अंदर भी मेंशन है कि जिन लड़कों ने या लड़कियों ने, जिन बच्चों ने स्कूलिंग छोड़ दी है उनको वापस लेकर आना है, उनको फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम के अंदर वापस इंक्लूड करना है। इसी के under women and child development ministry की तरफ से न्यू सक्षम आंगनबाड़ी स्कीम जो है वो लॉन्च की जाएगी, जिसके अंदर eleven to fourteen age group के अंदर इन लड़कियों को इंक्लूड किया जाएगा। और पहले जनरली ये होता था फोर्टीन टू एटीन ईयर में ही कहीं ना कहीं इसको इंक्लूड किया जाता था, ग्यारह से फोर्टीन ईयर तक इसको भी कहीं ना कहीं अब इंक्लूड होगा। इसके अलावा यहाँ पर मेंशन किया गया कि कैंपेन जो है इसको लेकर चलाया जाएगा, स्कूल के कॉन्टेक्स्ट में आंगनवाड़ी वर्कर के साथ कोलैबोरेशन किया जाएगा, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर इसके अंदर इंक्लूड होंगे और इसके अलावा इसमें ट्रैकिंग सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा, women and child development ministry हो या एजुकेशन मिनिस्ट्री हो। यूनिसेफ ने भी इस तरह के डेटा एक तरीके से सर्वे किया था कि देश के अंदर पचास हज़ार इंडियन एडोलसेंट है या किशोर अवस्था में जो बच्चे हैं वो इस फेज़ के अंदर है। इनमें से नब्बे परसेंट जो है वो करंटली एनरोल्ड है किसी न किसी स्कूल में। वन थर्ड में से एटलीस्ट वन गर्ल ये चाहती है कि भाई उनको ड्रॉप किया गया है ठीक है, इनमें से एक इनमें से बहुत सारे जो बच्चे ड्रॉप आउट हुए उसमें लड़कियों की संख्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। यूनिसेफ इंडिया ने भी कहा कि इसके पीछे कई सारे रीज़न हो सकते हैं, या तो उनकी शादी हो चुकी है या किसी ने सिक्योरिटी की वजह से उन्होंने स्कूल छोड़ दिया। इनको वापस लाना ये प्रायोरिटी के अंदर अब होगा। और स्कीम फॉर एडोलसेंट गर्ल्स के मामले में हो, उसके थ्रू प्रमोट करना हो, या आ, कई सारे पोर्टल भी यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे, जैसे आ, इन ड्रॉप आउट को मैप किया जाएगा कि जो आंगनबाड़ी वर्कर्स जो है इसको लेकर काम करेंगे कि नंबर ऑफ गर्ल जिन्होंने आ, हर एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर एजुकेशन डिपार्टमेंट के through, women and child development ministry के थ्रू इसको लेकर काम करेंगे। इसमें दो इंपॉर्टेंट पोर्टल ज़रूर ध्यान रखिएगा, एक है एजुकेशन मिनिस्ट्री का प्रबंध पोर्टल और दूसरा है women and child development ministry का पोषण ट्रैकर। इसके थ्रू कहीं ना कहीं इसको इनको इंक्लूड किया जाएगा और इनको सपोर्ट किया जाएगा ताकि ये अपनी फॉर्मल एजुकेशन को कंप्लीट करें और इनको प्रमोट किया जाए एजुकेशन के मामले में। इसके अलावा right hand side right hand side एक जो न्यूज़ है वो है लेबर मिनिस्ट्री ने एक स्कीम लॉन्च करेगी जिसका नाम है डोनेट ए पेंशन स्कीम करके। और इस स्कीम का बेसिकली पर्पज़ क्या है कि एक जो लेबर मिनिस्ट्री की स्कीम है उसके अंदर जो प्रीमियम है उसको पे कर सकते हैं अनऑर्गेनाइज वर्कर के मामले में। अब अनऑर्गेनाइज वर्कर का मतलब क्या होता है, एक होता है ऑर्गेनाइज्ड वर्कर, एक होता है अनऑर्गेनाइज। कभी कभी फॉर्मल और इनफॉर्मल इकोनॉमी एक आप सिंपल मान सकते हैं, मैं आपको एग्जांपल दूंगा आप खुद समझ जाएंगे। एक सरकारी कर्मचारी है वो ऑर्गेनाइज वर्कर के अंदर आएगा, ठीक है, जिसको आ, सारी सरकारी सुविधाएं मिलती है, फैसिलिटीज़ मिलती है, हेल्थ इंश्योरेंस, ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं। एक मान लेते हैं कि एक रेडी वाला है, फल बेचने वाला है, जिसको वो सारी फैसिलिटीज़ नहीं है। ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज ये दोनों आपको डिफरेंस मिलेगा, जिसका एक प्रॉपर सिस्टम होता है, रूल्स एंड रेगुलेशन होते हैं, वो ऑर्गेनाइज के अंदर इंक्लूड होगा। इसके अलावा union labour and employment ministry ने मंडे को एक स्कीम लॉन्च करी, डोनेट ए पेंशन स्कीम। और इस स्कीम के अंदर कोई भी सिटीजन जो है प्रीमियम पे कर सकता है। किसके अंदर, यानी जिन वर्कर्स का प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन स्कीम के अंदर अकाउंट है और उसके अंदर जो प्रीमियम है वो आप पे कर सकते हैं। स्कीम दो हज़ार उन्नीस में लॉन्च करी गई थी अठारह टू चालीस एज ग्रुप के वर्कर्स के लिए, जो पंद्रह हज़ार तक रुपए तक कमाते हैं महीने में। ये इनके लिए प्रीमियम की रेंज थी पचपन से लेकर दो सौ रुपये, यानी डिपेंड करता है कि एज कितनी है। इसके अलावा जब ये साठ साल के हो जाएंगे तब इनको तीस तीन हज़ार रुपये मंथली पेंशन जो है वो दी जाएगी। ये स्कीम का एक एक, एक तरीके से स्कीम है और अब तक छियालीस पॉइंट तीन चार लाख इसके अंदर रजिस्टर्ड हो चुके हैं as per labour ministry portal. तो ये जानकारी इन्होंने दी और स्कीम के बेनिफिट होंगे कि आप डोनेट कर सकते हैं आपके डोमेस्टिक वर्कर्स को, driver, helper, care givers, nurses, जो भी आपके यहाँ पर काम करता है उनको कॉन्टेक्स्ट में, या तो आप मानधन डॉट इन पर पे कर सकते हैं या common service centre C S C centre के अंदर भी जाकर आप पे कर सकते हैं। तो ये आपके पास ऑप्शन होंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं इनकी एक बार फिर से यहाँ पर कुछ स्टेटमेंट देखने को मिलेगी कि चाइना ये बोला कि यूनाइटेड स्टेट ट्राई कर रहा है कि इंडिया इंडो पैसिफिक नाटो या यहाँ पर आप देखेंगे क्वाड ग्रुप को जनरली बोलते हैं इंडो पैसिफिक नाटो या एशियन नाटो की तरफ वो कंसिडर करते हैं। और वांग यी ने डिस्क्राइब किया कि रशिया के साथ जो उनका रिलेशन है वो रॉक सॉलिड है, यानी वो चट्टान की तरह मजबूत है, वो इसी तरीके से रहेगा अभी। और इसके ठीक नीचे आप देखेंगे भी ऑस्ट्रेलिया ने चाइना को बोला कि do not support war, यानी इनडायरेक्टली बोला कि रशिया को सपोर्ट मत करिए। लेकिन रशिया और चाइना के रिलेशन एज you know सबसे अच्छे में से एक कहेंगे कि भारत से भी अच्छे रिलेशन है यूनाइटेड रशिया और चाइना के, क्योंकि दोनों ही वेस्टर्न क्राइसिस को फेस कर रहे हैं, चैलेंजेस को फेस कर रहे हैं। चाइना के फॉरेन मिनिस्टर वांग यी इन्होंने मंडे को अक्यूज़ किया यूनाइटेड स्टेट को कि भैया आप इंडो पैसिफिक नाटो बनाना चाहते हैं क्वाड और दो अपने अलायंस के साथ, ठीक है। यहाँ पर सेम चीज़ें बताएगी कि चाइना की नेशनल पीपल कांग्रेस या पार्लियामेंट चल रही बीजिंग के अंदर, रशिया के बारे में जब पूछा गया तो बताया गया हमारा रिलेशन रॉक सॉलिड यानी चट्टान की तरह मजबूत है। और इन्होंने अगर आप देखेंगे रशिया के इन्वेजन को एक इन्वेजन शब्द का जो है नेम नहीं दिया या अटैक को इन्वेजन वर्ड जो है वो नहीं किया। कुछ ऑर्गेनाइजेशन का इन्होंने जिक्र किया, जैसे क्वाड ग्रुप है जिसके अंदर चार कंट्री आती है, United State, Australia, India, Japan. इसके अलावा फाइव आइज करके जो कंट्री होती है जिसके अंदर कौन कौन सी कंट्री आती है, Australia, New Zealand, Canada, United State और यू के। इसके अलावा ओकस अलायंस है, ठीक है, इसके अंदर ऑस्ट्रेलिया, यू के और यू एस, ऑस्ट्रेलिया, यू के और यू एस, इसके अंदर डिफेंस पैक्ट जो है इसके इसके बारे में इन्होंने मेंशन किया गया कि जो यूनाइटेड स्टेट की इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी है ये कहीं ना कहीं एक ब्लॉक पॉलिटिक्स बन चुकी है। ब्लॉक पॉलिटिक्स का मतलब है कि इस तरह के ऑर्गेनाइजेशन बनाकर ये एक तरीके से काउंटर करने की कोशिश करते हैं और रीजनल राइवलरीज क्रिएट करते हैं, जैसे इंडिया और चाइना के बीच में राइवलरीज क्रिएट कर दी इस तरीके से, ठीक है। इनके अलावा यहाँ पर अगेन इन्होंने मेंशन किया कि फाइव आइज हो, क्वाड हो, ओकस सिक्योरिटी पार्टनरशिप हो, ये कहीं ना कहीं बायलैटरल मिलिट्री अलायंस जैसे बनाने चीज़ें बनाने की कोशिश करते हैं। एक और यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया five four three two posture in the Asia Pacific, और इस कॉन्टेक्स्ट में कहीं ना कहीं ये चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। हालांकि भारत इंडो जो क्वाड ग्रुप है इसको लेकर रिजेक्ट करता है, क्वाड कोई मिलिट्री अलायंस नहीं है, कोई एशियन नाटो नहीं है, और इस तरह एक ब्रॉड बेस्ड कोऑपरेशन हम लोग करते हैं, चाहे वैक्सीन हो, मैरीटाइम सिक्योरिटी हो, क्लाइमेट चेंज हो, इन सब चीज़ों को लेकर। और यहाँ पर हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब ने कहा था कि एशियन नाटो, इस तरह के जो वर्ड है ये सही नहीं है अगर आप क्वाड ग्रुप के बारे में बात करें, क्योंकि ये कोई ट्रीटी नहीं, कोई एग्रीमेंट नहीं है हमारा, ठीक है, और कोई स्ट्रक्चर नहीं है, कोई सेक्रेटरीट नहीं है। ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का एक तरीका है रिस्पॉन्ड करने का, डाइवर्सिफाई डिस्प्लेस वर्ल्ड को, यानी एक तरीके से दुनिया में जो चीज़ें चल रही है उसको कैसे हम काउंटर करेंगे उसको लेकर हमारी एक स्ट्रेटजी है, उसके बारे में बताया गया। इसके बाद यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने चाइना को बोला कि do not support war Australia to China. Australia के प्राइम मिनिस्टर ने रशिया के इन्वेजन पर, इन्वेजन ऑफ यूक्रेन, इस चीज़ को लेकर बोला कि चाइना इसको एक तरीके से ऐसी सिचुएशन में जब पूरी दुनिया कोशिश कर रही है कि रशिया को अलग थलग कर दिया जाए, उनको इकोनॉमिक लेवल पर उनको कहीं ना कहीं इकोनॉमी को कोलैप्स करने के लिए मजबूर कर दिया जाए, इस कॉन्टेक्ट में कॉन्टेक्स्ट में चाइना उनके लिए इकोनॉमिक लाइफलाइन की तरह मदद कर रहा है। दुनिया भर के एक तरीके से आप देखेंगे जो कार्ड्स होते हैं, वीज़ा, मास्टर कार्ड, इस तरह की चीज़ें वहाँ पर बैन कर दी गई है। इस कॉन्टेक्स्ट में चाइना रशिया की मदद करने वाला, ये कहीं ना कहीं एक अल्टरनेट की तरह देखने को मिलता है। चाइना के लिए भी इतना आसान नहीं है चीज़ें करना, क्योंकि अगर कोई सपोर्ट करता है डायरेक्टली अगर रशिया को, तो उसके ऊपर भी इकोनॉमिक सैंक्शन लगाए जा सकते हैं। हालांकि वेस्टर्न कंट्रीज ये सैंक्शन लगाएंगे तो इसका असर होगा। इसके बाद अगर आप देखेंगे, मैंने बताया था फ्रंट पेज पे भी, रशिया यूक्रेन के बीच में जो युद्ध चल रहा है इसका सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है इकोनॉमी पर, यानी कैसे अर्थव्यवस्था को नुकसान पहुंचा रहा है ये पूरे का पूरा सिनेरियो यहाँ पर मेंशन किया गया। ऑयल, निकल, इनके प्राइसेज इंक्रीज हो रहे हैं, सप्लाई चेन को लेकर डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रहा है। ऑयल में दो हज़ार आठ में इकोनॉमिक एक तरीके से रिसेशन आया था, आर्थिक मंदी आई थी, उसके बाद तेल जो है लगभग एक सौ सैंतालीस डॉलर पर बैरल के हिसाब से पहुंच चुका था। आज के टाइम पे तेल की कीमत एक सौ उनतालीस डॉलर पर बैरल के आसपास जो है पहुंच चुकी है और इसका कई सारे असर आपको देखने को मिलेगा। यूनाइटेड स्टेट, यूरोप जो है उन्होंने रशियन इंपोर्ट पर कहीं ना कहीं बैन लगा दिया, उसका इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। और इवन कई सारे एनालिसिस्ट जो एनालिस्ट होते हैं वो ये बोल रहे हैं कि eight one eighty five dollar तक ये पहुंच सकता है। अगर इतना पहुंचा तो ये भारत जैसे कंट्री के लिए बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट और मुश्किल समय होगा, क्योंकि हम लोग तो मोस्टली तेल इंपोर्ट करते हैं और अगर हमें इतना महंगा तेल पड़ेगा तो हमारी करेंसी की वैल्यू काफ़ी ज़्यादा कम होगी और ये हमारे फॉरेक्स रिजर्व पर या हमारी बैलेंस शीट पे, करंट अकाउंट डेफिसिट को लेकर हो, इन सब पर एक नेगेटिवली इम्पैक्ट करेगा। इसके अलावा कमोडिटी प्राइसेस जो वो इंक्रीज आपको देखने को मिलेंगे। इनके बाद जो मेटल्स हम लोग देखते हैं जैसे निकेल है, ये तीस परसेंट इंक्रीज हुई इसकी वैल्यू। प्लेटेनियम है, ये भी कहीं ना कहीं इंक्रीज हुआ। गोल्ड को लेकर लोग इंटरेस्टेड हो रहे हैं कि गोल्ड में जो है इन्वेस्टमेंट किया जाए। और रशिया का जो इन्वेजन अटैक है और पूरी दुनिया उसको कंडेम कर रही है और उसको आइसोलेट करने की कोशिश कर रही है, उस पर सैंक्शन लगाए जा रहे हैं। लेकिन इन सब का इम्पैक्ट जो है ग्लोबल इकोनॉमी पर भी पड़ रहा है। ऐसा नहीं केवल रशिया पर इम्पैक्ट पड़ेगा, इसका इम्पैक्ट ग्लोबल लेवल पर आपको देखने को मिला है। रॉ मटेरियल की कॉस्ट जो वो इंक्रीज हो रही है और जो अभी इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में, यानी दुनिया भर के देश कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से अपने आप को रिकवर कर रहे थे, वहाँ पर रिकवरी कहीं ना कहीं डिस्टर्ब होगी। और आने वाले टाइम में ये भी बहुत चैलेंजिंग होगा कि जो अलग अलग सरकारों के अलग अलग एक तरीके से कंट्रीज़ के अंदर जो सेंट्रल बैंक्स होते हैं, ये किस तरह की पॉलिसी को जो वो फॉलो करेंगे। ऑयल प्राइसेस जो है यूनाइटेड स्टेट और यूरोपियन यूनियन के अलावा जिन्होंने बैन कर दिया, और ये यहाँ पर आप देखेंगे one thirty nine point thirteen इसके आसपास इंक्रीज हुआ। इसके अलावा जुलाई दो हज़ार आठ में ये one forty seven point fifty ये मैक्सिमम अब तक गया है और उम्मीद अब ये की जा रही है कि one eighty five dollar पर बैरल तक ये हो सकता है। तो ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होगा। और इंडस्ट्रियल मेटल्स भी काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से डिस्टर्ब हो रही है, जिसमें निकेल है, इसके प्राइस तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इसके अलावा इन सब का एक बड़ा इम्पैक्ट जो है रशिया से इंपोर्ट करते हैं या रशिया प्रोडक्शन करता है, उस कॉन्टेक्स्ट में काफ़ी ज़्यादा चैलेंजिंग है इकोनॉमिक फ्रंट पर। इसके बाद यहाँ पर यह बताया गया कि चाइना की एक्सपोर्ट ग्रोथ भी यूक्रेन क्राइसिस की वजह से कहीं ना कहीं, जब पूरी दुनिया की इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो नुकसान पहुंचेगी तो डेफिनेट सी बात है, चाहे वो चाइना हो या इंडिया हो, सबकी इकोनॉमी पर उसका नेगेटिव असर पड़ेगा। इवन बहुत सारी चीज़, जैसे अगर आप देखिए फर्टिलाइज़र हो या एडिबल ऑयल्स हो, इन सब के मामले में भारत में एक तरीके से हमारा कॉस्ट बढ़ने वाला है और सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा करंट अकाउंट डेफिसिट के मामले में, हमारी करेंसी के मामले में, और इसके अलावा फॉरेक्स रिजर्व है उसके ऊपर भी इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिसको लेकर इकोनॉमिक फ्रंट पर आपको देखने को मिलेगा। चाइना का एक्सपोर्ट ग्रोथ जो वो उसमें कहीं ना कहीं स्लो है और यूक्रेन क्राइसिस एक डेफिनेटली ग्लोबल रिस्क है। हालांकि चाइना की इकोनॉमी बहुत बड़ी है, लेकिन दुनिया की इकोनॉमीज पर इसका असर पड़ेगा और वो पड़ना शुरू हो चुका है। आने वाले टाइम में किस तरह की सिचुएशन रहेगी उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, कोई मेजर इवेंट होगा तो ठीक है। फिलहाल the Hindu news analysis में इतना ही। धन्यवाद, जय हिंद।